सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मेरा नाम बबलू कुमार और आप देख रहे हैं Gyan Tech support YouTube channel. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि FL studio mobile में किसी भी song का जो है आप बीट कैसे मैच करा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों अगर आप FL studio mobile में song का बीट जो है आप मैच करा लेते हैं तो आप किसी भी song को जो है बहुत ही आसानी से रिमिक्स कर पाएंगे, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों अगर आप FL studio mobile से song रिमिक्स करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, तो इस वीडियो के एंड तक देखते रहें और इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियो मैं इस चैनल पर लाता ही रहता हूँ। तो चलिए चलते हैं अपने FL studio mobile के अंदर, उसके बाद आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं।
तो दोस्तों फाइनली मैं आ चुका हूँ FL studio mobile के अंदर और यहाँ पे जो है हम एक song को ले लेते हैं। उसके बाद आपको हम बताते हैं कि ये कैसे काम करता है, ठीक है, और किस टाइप से जो है आप किसी भी song का जो है बीट मैच करा सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम एक यहाँ से प्लस के आइकन पे जाके एक song को ले लेते हैं, ठीक है। प्लस के आइकन पे जाने के बाद ऑडियो क्लिप, और ऑडियो क्लिप पे जाने के बाद यहाँ पे आपको माई फाइल्स पे क्लिक करना होगा। माई फाइल्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको जहाँ पे भी आप फोल्डर बना के रखे होंगे सिंपली वहाँ पे जाना है और वहाँ से उस song को उठा लेना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे जो है इस फोल्डर में रखे हैं डीजे बबलू राज में, तो हम इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं जो है इस song को सेलेक्ट करने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मुकेश राजा मगही song 2020, ठीक है। तो हम इसको सेलेक्ट करने वाले हैं, तो यहाँ पे हम इस पर क्लिक कर लेते हैं और ये जो है हमारा FL studio mobile के अंदर आ चुका है, ठीक है। यहाँ पे हम इसको इस तरह से कर देते हैं। और अगर आप किसी भी song को रिमिक्स करने से पहले आपको सबसे पहले ध्यान देना होगा, किसी भी song का जो है एक अलग-अलग बीपीएम होता है, ठीक है, जो कि उसको टेम्पो और बीपीएम बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पे हम, अब मैं आपको दिखा देता हूँ। जब तक आप किसी जो song को आप रिमिक्स करना चाहते हैं, जब तक उसका आप बीपीएम चेक नहीं करेंगे, उसका बीपीएम और टेम्पो चेक नहीं करेंगे, तब तक जो है आप किसी भी song को रिमिक्स नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और बहुत लोग क्या करते हैं कि डायरेक्टली जो है FL studio mobile के अंदर जो है song को लेके आते हैं और फिर बाद में कमेंट करते हैं कि भाई हमसे song जो है रिमिक्स नहीं हो पाता। तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम इसका यही होता है कि इसका जो है बेस लाइन जो होता है, बीट जो होता है वो मैच नहीं होता, इसके वजह से जो है song आप रिमिक्स नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जो जो आपको बताऊंगा वो आपको फॉलो करना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, जिस song को आप रिमिक्स करना चाहते हैं उस song को जो है किसी भी एक एप्लीकेशन के अंदर ओपन करना होगा और वहाँ पे आपको इसका बीपीएम चेक करना होगा कि कितना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक एप्लीकेशन आपको मैं बता देता हूँ।
जिस एप्लीकेशन से मदद से जो मैंने चेक किया है, तो चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ हाईलाइट करके। इसका नाम है म्यूजिक स्पीड चेंजर, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन की मदद से जो है आप किसी भी सॉन्ग का रियल बीपीएम चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो फाइनली हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो है मैंने इसी सॉन्ग को जो है आपके सामने जो है सेलेक्ट किया है FL studio mobile के अंदर। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा प्ले भी करके दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे मैं ज़्यादा नहीं सुनाऊंगा सॉन्ग को, इतना मैंने यहाँ पे सुना दिया। उसके बाद इसका जो रियल बीपीएम है वो ये है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। इसका रियल बीपीएम है 134, ठीक है। और यहाँ पे हमको क्या करना होगा, FL studio mobile के अंदर में जाकर यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा टेम्पो पे। यहाँ पे आपको बीपीएम दिख रहा होगा, बीपीएम टेम्पो। तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे जो है ऑलरेडी आपको 120 रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो है 134 कर लेना, जैसे कि इस तरह से आपको रहेगा 120। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे इसको पकड़ के आपको क्लिक करना होगा, या फिर आप यहाँ पे प्लस वन पे क्लिक करके भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको इस तरह से कर लेते हैं 134। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है इसका रियल बीपीएम मैंने सेट कर दिया है, ठीक है। और यहाँ से हम बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले जो है स्टार्टिंग पे आना होगा, ठीक है। स्टार्टिंग पे आने के बाद यहाँ पे आपको प्ले करना होगा, और प्ले करने के साथ साथ आपको ये जो आपको ब्लैक कलर का लाइन जो दिख रहा है इसके अंदर, इस सॉन्ग के अंदर, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। इसका कलर मैं चेंज करता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैंने इस तरह कर लिया। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा साफ साफ यहाँ पे ब्लैक कलर का जो इसके अंदर लाइन दिख रहा है, तो इस लाइन को आपको फॉलो करना होगा, ठीक है। अगर इसको आप फॉलो कर लेते हैं तो आप किसी भी सॉन्ग का जो है बीपीएम आसानी से आप मैच करा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक बार प्ले करते हैं, उसके बाद हम आपको बताते हैं। तो यहाँ पे हम थोड़ा जूम कर लेते हैं और प्ले करते हैं।
Music by
तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका जो है यहाँ से 7 नंबर के अंदर से ये चालू हो रहा है।
Music by
तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, इस लाइन से। तो आपको ये लाइन फॉलो करना होगा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ में, ऊपर की तरफ में एक चुंबक का आइकन यानी सी का आइकन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे फिर से दिखा देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, मैं आपको एक बार फिर से दिखाता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो सिंपली इसको जो है वाइट है, अभी ब्लैक कर देना होगा इस सी का आइकन को, ठीक है। ब्लैक करने के बाद यहाँ पे मैंने देखा है कि यहाँ से जो है इस सॉन्ग का बीपीएम इसका बीट जो है चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक बार फिर से जूम करेंगे और प्ले करेंगे।
By
ठीक है। तो यहाँ पे तो मैंने देख लिया। अब क्या करेंगे हम, इसको जो है मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो है ये सात नंबर ट्रैक है, ठीक है, और यहाँ पे आठ नंबर ट्रैक है। तो हमको क्या करना है, ये सात नंबर के जो है बीच में चल रहा है, सात नंबर और आठ नंबर के बीच में चल रहा है, ठीक है। तो हमको क्या करना है, यहाँ पे आठ नंबर पे लेके जाकर रखना होगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह से करेंगे, पीछे की तरफ खींचेंगे, जूम करेंगे और पीछे की तरफ खींचेंगे और यहाँ पे अच्छी तरीके से जूम कर लेना होगा। और अपने हिसाब से यहाँ पे जहाँ तक ये ब्लैक कलर का आपको लाइन दिख रहा है, ये ब्लैक कलर का लाइन जो दिख रहा है, इस पर आपको अच्छी तरीके से मैच करा लेना होगा, ठीक है। और यहाँ पे हम इस तरह से कर लेते हैं और ये हमारा जो है यहाँ पे हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे आपको एक चीज़ और ध्यान देना होगा, जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, जो कि ये सब चीज़ जो है सभी लोग नहीं बताते हैं। तो यहाँ पे तो ये हमारा मैच हो चुका है आठ नंबर पे, और यहाँ पे भी आपको देखना होगा, ये जो आपको दिख रहा है लकीर, तो इसके अंदर भी आपको देखना होगा कि ये मैच हो रहा है कि नहीं, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखना होगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये भी जो है इस लाइन के बाहर ही है, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपको करना होगा। और यहाँ पे यहाँ पे दो तीन स्टेप आपको देख लेना होगा। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये लाइन के अंदर ही है। तो एक बार हम यहाँ पे प्ले करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं।
Kumar Kumar Sandeep.
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका जो है एक ब्रेक लगा था ग्यारह नंबर पे, और ग्यारह नंबर पे ब्रेक लगने के बाद यहाँ पे फिर से बारह नंबर से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये जो आपको दिख रहा है, ये जो नंबर मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये जो नंबर दिख रहा है आपको, तो ये नंबर के वजह से ही जो है आप आ, सभी लोग song को रिमिक्स करते हैं और इस डब्बे की मदद से जो है हम लोग पैटर्न को बनाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत सारे डब्बा देखने को मिल जाएगा। तो ये सबको वजह से जो है हम लोग अच्छी तरीके से मैच करा लेते हैं और किसी भी song को अच्छी तरीके से जो है रिमिक्स कर पाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम आपको ग्यारह नंबर से प्ले करते हैं और दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये है ग्यारह और यहाँ से हम प्ले करते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्यारह नंबर से ब्रेक चल रहा है बारह नंबर तक, और यहाँ से फिर जो है हमारा वही पैटर्न स्टार्ट हो रहा है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह जो है आप किसी भी song का जो है अच्छी तरीके से जो है आप आ, किसी भी बीट को मैच करा सकते हैं। और मैच कराने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, सिंपली पैटर्न बनाना है और कॉपी पेस्ट करना है, ठीक है। तो इस तरह जो है आप किसी भी song को रिमिक्स कर पाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक करें और इस चैनल पर नए आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियो में इस चैनल पर लाता ही रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।